Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और ये है session number two, target RPSC and REET, जिसमें हम जीके के क्वेश्चंस करने वाले हैं जो कि राजस्थान से रिलेटेड हैं। तो चलिए इस सेशन को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, एंशिएंट ईरा में हम राजस्थान को क्या कहते थे? तो जल्दी से सोच लीजिए, एंशिएंट ईरा में हम राजस्थान को क्या कहते थे? हमने कल की वीडियो में किया था कि हम रामायण में और वाल्मीकि में राजस्थान को क्या मतलब नाम दिया गया है राजस्थान को, इसके बारे में हमने बात की थी, राजस्थान को क्या कहते हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे उसे मरुकंतर कहा गया था। तो चलिए अब देखते हैं एंशिएंट ईरा में राजस्थान को क्या कहा गया, मरुदेश। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मेडिवल ईरा में राजस्थान को क्या कहा गया था? तो मेडिवल ईरा में राजस्थान को कहा गया राजपुताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान को इंडिपेंडेंस के बाद क्या कहा गया? राजस्थान को जब हमें इंडिपेंडेंस मिली थी, आज़ादी मिली थी, उसके बाद हमने राजस्थान को किस नाम से जाना? राजस्थान के नाम से ही जाना। उसके बाद है फादर या पितामह ऑफ हिस्ट्री ऑफ राजस्थान, जो हमारी हिस्ट्री है राजस्थान की, उसके फादर या पितामह कौन है? तो वो है कर्नल जेम्स टॉड। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान कहाँ लोकेटेड है? तो राजस्थान लोकेटेड है north western part of India में। जल्दी से इनको टैली कर लेते हैं। तो हमारे पास में पहला क्वेश्चन था, एंशिएंट ईरा में राजस्थान को क्या कहा गया? मरुदेश। मेडिवल ईरा में राजस्थान को क्या कहा गया? राजपुताना। राजस्थान को इंडिपेंडेंस के बाद क्या कहा गया? राजस्थान। और पितामह या father of history of Rajasthan कौन थे? Colonel James Tod. उसके बाद राजस्थान कहाँ लोकेटेड है? North western part of India में। सो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलिएगा।